दोस्तों, कितने लोगों के मन में रहता है कि अगर गाड़ी को काफ़ी स्पीड में भगाया जाए तो जहां मुझे पहुंचना है वहां मैं जल्दी पहुंच जाऊंगा। अगर आपको भी ऐसा ही लगता है तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि अगर आप गाड़ी को बहुत ज़्यादा तेज़ भगा लेते हैं तो क्या सच में आप जल्दी पहुंच जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली बात, मैं आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करने वाला हूं। अगर आप गाड़ी को बहुत ही खतरनाक तरीके से चलाते हैं तो बिल्कुल मत चलाइएगा। गाड़ी एकदम आराम से चलाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब आप गाड़ी चलाते हैं तो आपके आगे वाली गाड़ी में, पीछे वाली गाड़ी में, लेफ़्ट वाली गाड़ी में, राइट वाली गाड़ी में किसी न किसी का फैमिली बैठा रहता है। अगर आप अपने जान को जोखिम में डालते हैं तो आपके साथ साथ और भी जान जोखिम में रहता है। इसके लिए गाड़ी चलाएँ तो एकदम सावधानी से, आराम से और सुरक्षित चलाएं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर आप गाड़ी को बहुत ज़्यादा तेज़ चलाते हैं तो क्या सच में आप जल्दी पहुंचते हैं। देखिए, अगर आप एक ड्राइवर हैं, काफ़ी साल से चला रहे हैं, पाँच साल, दस साल या पंद्रह साल या बीस साल, तो आप लोगों ने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि आप गाड़ी को चाहे कितना भी तेज़ भगा लें, चाहे कितना भी लेफ़्ट और राइट मार लें, कोई फ़र्क नहीं गिरता है। आप एक घंटे में पचास से साठ किलोमीटर ही गाड़ी चला सकते हैं, चाहे कितना ही क्यों ना रोड खाली मिल जाए आपको, कुछ भी हो जाए, लेकिन आपकी गाड़ी का जो एवरेज रहता है, रनिंग एवरेज, आपको पचास साठ के बीच में ही मिलता है। जो नए ड्राइवर हैं, जो गाड़ी चलाना सीखते हैं और जिनको ज़रा सा भी समझ नहीं है कि गाड़ी कितनी तेज़ भगाने से कोई जल्दी पहुंचता है कि नहीं पहुंचता है, वो लोग बहुत ज़्यादा गाड़ी को भगाते हैं और लेफ़्ट और राइट करते रहते हैं। लेकिन वही ड्राइवर अगर पुराना हो जाता है, दो साल, पाँच साल, दस साल गाड़ी चला लेता है, उसको समझ में आ जाता है कि गाड़ी को तो हम कितना भी भगाते हैं लेकिन पचास और साठ के बीच में ही चलता है एक घंटे की स्पीड। तो दोस्तों उसको मालूम हो जाता है तो वो गाड़ी भगाना बंद कर देता है। इसके लिए लोग कहते हैं कि पुराने ड्राइवर होने के बाद लोग गाड़ी को आराम से चलाने लगते हैं। यही रीज़न है कि गाड़ी को लोग आराम से चलाते हैं, क्योंकि उनको समझ में आता है कि डिंग डांग करने से, लेफ़्ट राइट करने से, बहुत ज़्यादा स्पीड में भगा लेने से कुछ भी फ़र्क नहीं गिरता है। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको सौ दो सौ किलोमीटर जाना है तो आधा घंटा बीस मिनट का फ़र्क गिर जाता है, लेकिन आधा घंटा और बीस मिनट के लिए कभी भी जान जोखिम में नहीं डालना चाहिए। तो दोस्तों मेरा मानना यही है, मैं भी आज बीस साल से गाड़ी चला रहा हूँ, मेरा मानना ये है दोस्तों कि अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो आराम से चलाएं, एकदम सावधानी के साथ, सुरक्षित रहें दोस्तों, क्योंकि आपका जान आपके परिवार के लिए, फैमिली के लिए बहुत ही कीमती होता है। दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा और ये जानकारी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।